हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? तो चलिए आज हम आप लोग के साथ शेयर करने वाले हैं face wax. तो उसके लिए देखिए हमने अयूर का chocolate wax लिया है और उसको हम एक अंदाज से कि फेस पे कितना लग जाएगा उतना ही हम हीटर में डालेंगे। तो इस तरीके से देखिए हमने हीटर में डाल भी दिया है और हीटर को ऑन करेंगे। हीटर को जब हम ऑन करेंगे तो इस तरीके से देखिए उसमें लाइट जल जाएगी, तो पता चल जाएगा कि हीटर ऑन है। तो एक अंदाज से हमने जो है wax को इसमें डाल दिया है और ये गर्म हो रहा है। और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। और इस तरीके से देखिए उतना मतलब एक अंदाज से गर्म करिएगा, बहुत इस हीटर में बहुत तेज़ी से बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। और चलिए फिर हम आपको जो है अपने कस्टमर का फेस दिखा देते हैं कि किस फेस पे हमें करना है। तो ये हमारी कस्टमर हैं और इस तरीके से देखिए साइड में इनके जो है काफ़ी बाल हैं, साइड में भी हैं, फेस पे भी है। तो इस तरीके से देखिए इस, इसी बाल को हमें हटाना है। और इसको हटाना किस तरीके से है, सबसे पहले हमें जो है डायरेक्शन के लिए समझना होगा कि हमारा डायरेक्शन किस तरफ का है, तभी उसी तरीके से हमें wax को करना है। इस तरीके से देखिए नीचे की तरफ हमारा डायरेक्शन है, तो उसी तरीके से हम पाउडर को भी लगाएंगे। पाउडर पूरे फेस पे लगा लेंगे, डायरेक्शन को देखते हुए पूरे फेस पे पाउडर को हम लगा लेंगे एक ही बार में। wax में आपको डायरेक्शन सबसे पहले समझना है। अगर हमारा डायरेक्शन सही है, इस तरीके से देखिए नीचे की तरफ बाल थे तो उसी तरीके से हम wax को लगा रहे हैं। तो जिस तरीके जिस तरफ हमारा डायरेक्शन हो उसी तरी उसी तरफ हमें जो है wax को लगाना है। और फिर उसके बाद इस तरीके देखिए नीचे की तरफ डायरेक्शन है तो इसको हम इस तरीके से पट्टी को रख के और उसको थोड़ा सा दबा के फिर खींच के निकाल दे रहे हैं। और उसके ऊपर हम हाथ को रख, दूसरा हाथ जो है उस फेस पे रख दीजिएगा वहाँ पे जहाँ से आप wax की हैं, जिससे कि कस्टमर को दर्द कम हो। और अगर अब हम फोरहेड पे करेंगे यहाँ पे, तो वहाँ के लिए हम पतली पतली स्ट्रिप काट लेंगे और आईब्रो को बचाते हुए में जो है wax को करना है, क्योंकि अगर एक दो बाल भी आईब्रो के आ जाएंगे तो बाल निकल जाएंगे। तो इस तरीके से हमें बचाते हुए आईब्रो को वहाँ से बाल को निकालना है। इसलिए जब हम ऊपर करेंगे तो पतली सी स्ट्रिप को काट लेंगे, तब हम करेंगे। फिर सेम उसी तरीके से डायरेक्शन को देखते हुए हमें wax को लगाना है।
और पट्टी को हम इस तरीके से स्ट्रिप रखेंगे और हल्का हल्का दबा देंगे और फिर स्किन को नीचे से टाइट करेंगे। और यहाँ पे जो हम निकालेंगे तो कस्टमर जो हमारे होंगे उनसे बोलेंगे कि जो अपनी आँख को खोलें, तो आँख को खुलवा के ही आप लोग वहाँ से wax को करिएगा, जिससे कि स्किन जो जो हमारे जो आईब्रो के, सॉरी, जो हमारे आँख के जो पलक हैं वो इसमें wax में ना आए। और फिर यहाँ पे जो हम करेंगे चिन एरिया पे, तो यहाँ पे भी हम पतली सी स्ट्रिप काट लेंगे यहाँ के लिए भी, तो हम करेंगे। wax में आपको केवल डायरेक्शन ही समझना है। अब यहाँ पे देखिए साइड साइड से डायरेक्शन है, नीचे की तरफ नहीं है, साइड से है, तो उस तरीके से देखिए हम wax को लगा रहे हैं और उसी तरीके से हम उसके अपोजिट खींचेंगे। इस तरीके से देखिए उल्टा हमने खींच दिया। तो यही बस इतना ही समझना है, इतना समझ में आ जाए तो आप कहीं भी wax एकदम आसानी से कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ठीक उसी तरीके से देखिए यहाँ भी करना है, डायरेक्शन को देखते हुए नीचे के बाल हैं तो उस तरीके से देखिए हम स्ट्रिप रखे हैं और नीचे से यहाँ से स्किन टाइट करेंगे और फिर इसको एक ही झटके में खींच के निकाल देंगे और ऊपर फिर हम हाथ रख देंगे वहाँ से जहाँ पे बाल निकले हुए हैं, ताकि कस्टमर को दर्द कम हो। और बहुत सी लड़कियाँ इस तरीके से होती हैं कि अपने फेस पे धागे से बाल को हटवाती हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी ना करें। धागे से आपको ज़्यादा दर्द होता है, wax से आपको दर्द कम होगा और wax आपके लिए बहुत ही अच्छा है। थो, थोड़ा सा आप कष्ट सह लीजिए, मतलब तब भी आपको उससे धागे से तो कम ही दर्द होगा wax से। और wax बहुत ही अच्छा है, जब भी बाल आएंगे तो नॉर्मल आएंगे, हार्ड बाल नहीं आएंगे, अच्छे बाल आएंगे। और अगर आप मान लीजिए जैसे उसको हाथ अगर धागे से आप करवाती हैं तो बाल बहुत हार्ड आते हैं, ये समझना है। wax से करवाएंगे तो नॉर्मल बाल आएंगे। अब यहाँ देखिए फोरहेड पे बाल जो है नीचे नीचे के तरफ हैं, तो यहाँ हम उसी तरीके से wax को लगाए हैं और साइड से नहीं खींचेंगे, ऊपर की तरफ खींचेंगे इस तरीके से देखिए। तो यही सारी चीज़ें आपको wax में समझना है, डायरेक्शन केवल समझ लीजिए तो आप कहीं भी wax कर सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। फिर उसी तरीके से हमें नोज एरिया पे करना है। और हमारी यही राय, यही सलाह है कि आप लोग हमेशा जो है अगर अपने फेस के बाल हटवा रही हैं तो wax से ही हटवाएं, जिससे आपको कोई नुकसान ना हो। और जब भी बाल आएंगे तो बाल जो है नॉर्मल आएंगे, एकदम सॉफ्ट बाल आएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी।
और फिर वही देखिए डायरेक्शन को देखते हुए हम बाल को निकालेंगे तो एकदम अच्छे से हमारे बाल जो है साफ़ हो जाएंगे। अगर हम गलत डायरेक्शन से निकालेंगे तो कितना भी wax हम कर लें हमारे बाल वहाँ से हटेंगे नहीं। बस खाली आपको wax में डायरेक्शन को ही समझना है और कुछ नहीं करना है। और जिसे ये जो है डायरेक्शन समझ में आ गया वो एकदम आसानी से wax कर सकता है। देखिए यहाँ पे अपर लिप पे हम कर रहे हैं तो यहाँ थोड़ा टाइट करवाए हैं, तो यहाँ टाइट करवा के फिर आप इस तरीके से देखिए यहाँ भी डायरेक्शन देखते हुए ही wax को लगाया गया है। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो देख के समझ रहे होंगे और सीख भी रहे होंगे। तो इस तरीके से देखिए इधर भी डायरेक्शन देखते हुए ही हम इस तरीके से अपर लिप के ऊपर टाइट करवा के wax को लगा रहे हैं, उसके उल्टा अपोजिट ऐसे इस तरीके से खींच के निकाल दे रहे हैं। और एक ही बार में कि, मतलब स्किन को नीचे से टाइट करके एक ही बार में खींच के निकालें, जिससे कि बार बार दर्द ना हो। और धागे से कम ही दर्द होता है। हम तो यही कहेंगे कि कोई भी धागे से अपने फेस पे बाल को ना हटवाएं। अब यहाँ पे देखिए जब हम निकालेंगे तो कस्टमर से बोलेंगे कि वो अपनी आँख को खोल ले। तो इस तरीके से हम बाल निकालेंगे। तो यही सब छोटी छोटी चीज़ें हैं जो हमें ध्यान देना होता है। और फिर साइड यहाँ से देखिए साइड साइड से बाल हैं तो फिर उस तरीके से हम wax को लगा रहे हैं। तो ये सब सारी चीज़ें ध्यान में देते हुए इस तरीके से wax को करिए, एकदम आसानी से wax कर ले जाएंगी। बस केवल ये ध्यान देना, डायरेक्शन को ध्यान देना है। और जब भी wax को हटाइए तो नीचे से ही स्किन को टाइट कर लीजिए, उसके बाद ही हटाइए। और फिर अब हम चिन एरिया पे हटा रहे हैं। हर तरफ पूरे फेस पे आपको डायरेक्शन देखते हुए करना है। जिस साइड के जिस जिस तर, जिस साइड के जिस तरीके से डायरेक्शन है उसी तरीके से आपको बाल को निकालना है, उसका अपोजिट उल्टा खींच के। और फिर हम पूरे फेस को क्लीन कर देंगे। अभी आईब्रो इनकी बाकी है तो आईब्रो को हम जो है उसे wax से नहीं करेंगे, उसे हम धागा से करेंगे। धागे से ही अच्छे से एकदम क्लियरिटी आती है, एकदम अच्छा सा शेप दिखता है, तो हम धागे से करेंगे। तो अभी हम आपको करके दिखा दे रहे हैं। तो जब भी आप wax करिए फेस पे तो हम हम तो यही कहेंगे कि आप धा, धागे से ही आईब्रो को बनाइए, तो उससे जो है अच्छा शेप आता है। क्योंकि आप wax लगा भी देंगे फिर भी आपको धागा लगाना ही पड़ेगा। तो इससे अच्छा यही है कि आप आईब्रो को धागे से ही बनाइए और पूरे फेस पे आप wax निकाल दीजिए और आईब्रो को आप धागे से बनाइए।
जिससे कि हमारी आईब्रो ख़राब भी ना हो, क्योंकि wax में जो भी बाल आ जाएंगे तो वो निकल जाएंगे, इसलिए आईब्रो को बचाते हुए हमें पूरे फेस पे wax करना है। और आईब्रो जब हम करेंगे उस टाइम तो हम जो है धागे से ही करेंगे, wax से नहीं करेंगे। इसी तरीके से हमें दोनों आईब्रो कर लेना है धागे से। और वीडियो को इसलिए हम कहीं से कट नहीं किए हैं, पूरे फेस का आपको लो, आप लोगों को दिखाए हैं पूरे फेस पे कहाँ कहाँ किस तरीके से wax लगना है, इसलिए कोई कट नहीं की, जिससे कि आप लोग वीडियो देखें और सीखें। कहीं से कोई भी कट नहीं हुआ, पूरा वीडियो डायरेक्ट पड़ गया है। तो इस तरीके से देखिए हम आईब्रो बना दिए हैं, उसी तरीके से हम दूसरे साइड भी आईब्रो बना देंगे। और फिर हम फेस को एकदम अच्छे से क्लीन करेंगे, जिससे कि हमारे फेस पे कोई wax लगा हुआ ना हो, एकदम अच्छे से क्लीन हो जाए। तो wax से ही देखिए काफ़ी जो है जो टैन थी वो हट गई। देखिए बाल भी हट जाता है और जो हमारे फेस पे टैन वगैरह होती है वो भी wax से हट जाते हैं। तो काफ़ी क्लियर देखिए फेस ऐसे ही दिख रहा है, बिना फेशियल के ही ग्लो कर रहा है। और wax आप लोग अच्छा ही लगाइए। तो इनके फेस पे हमने जो है चॉकलेट का wax लगाया है, वो भी ऑयल का। तो इस तरीके से ब्रांड में ही लगाइए, बिना ब्रांड का कोई ना लगाइए। फिर बाद में इस तरीके से फेस को क्लीन कर दीजिए और एस्ट्रिजेंट को अपने कॉटन पे लीजिए और कॉटन पे लेके इस तरीके से डैब डैब करके जो है पूरे फेस पे लगा दीजिए। आप जेल भी लगा सकती हैं, लेकिन इसको एस्ट्रोजन को इसलिए लगा रहे हैं जिससे कि इनके फेस पे कोई दाने ना आए। तो जहाँ तक हो सके एस्ट्रोजन के ही लगाइए, और अगर नहीं है तो आप जेल को भी लगा सकती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये इनका कंप्लीट।